Hello and welcome to the class. आज हम डिस्कस करेंगे animalbehavior के कुछ क्वेश्चंस के बारे में, जैसे कि आपके डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट्स के कोर्स है तो उसके क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। सो देखिए, क्वेश्चन दे रखा है कि study of animalbehavior, animalbehavior study को हम क्या बोलते हैं? इथोलॉजी, ठीक है ना। इथोलॉजी जो होता है स्टडी ऑफ animalbehavior होता है, आ, याद रखिए, क्योंकि एंड animalbehavior क्या होता है, देखिए बिहेवियर का मतलब है कि एक पर्टिकुलर स्टिमुलस के लिए क्या रेस्पॉन्स है, ठीक है ना। बिहेवियर का मतलब होता है कि एक पर्टिकुलर स्टिमुलस के लिए क्या रेस्पॉन्स जनरेट हो रहा है, हम उसको बोलते हैं बिहेवियर। एंड जिस ब्रांच ऑफ साइंस के अंदर हम बिहेवियर की स्टडी करते हैं हम उसको बोलते हैं इथोलॉजी। क्लियर हुआ? जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हम देखेंगे, जैसे मान लीजिए आपने कोई आपकी फेवरेट खाना, ठीक है ना, फूड है, आपने देख लिया, तो क्या होगा उसके बाद, ठीक है ना, क्या होगा, क्या आप हो सकता है कि सैलिवेशन होगा, ठीक है ना, सैलिवेशन होगा, आपको मन करेगा वो खाना खाने के लिए। मान लीजिए आप ऐसे टहल रहे हो या कॉलेज की फ्रंट में कोई है, ठीक है ना, गोलगप्पा वाला है या आपकी फेवरेट कोई भी खाना है, तो क्या होगा उसके बाद, तो जो जैसे सैलिवेशन हो गया, जो पहला चीज़ होता है, तो ये क्या हो गया, एक स्टिमुलस आया आपकी बॉडी के अंदर और रिस्पॉन्स जनरेट हुआ, दैट इज द सैलिवेशन, ठीक है। अच्छा, तो कुछ बिहेवियर होता है जो कि बाय बर्थ प्रेजेंट होता है, हम उसको innate behavior कहते हैं, और कुछ बिहेवियर होता है जो कि बाद में डेवलप होता है, हम उसको एक्वायर्ड बिहेवियर कहते हैं, ठीक है, एक्वायर्ड बिहेवियर कहते हैं। जैसे कि आप एग्जाम्पल से अच्छे से समझ लोगे कि innate behavior क्या होता है एंड एक्वायर्ड बिहेवियर क्या होता है, ठीक है। जैसे कि देखिए, innate behavior जो कि बाय बर्थ प्रेजेंट होता है, एक्चुअली क्या है ना, innate behavior, बिहेवियर जो है बाय बर्थ प्रेजेंट होता है। कैसे देखिए, जैसे मान लीजिए जितने भी रिफ्लेक्स एक्शंस आप देख रहे हो, मान लीजिए जैसे आपकी पैर के अंदर कोई एक जो कांटा है चुभ गया, ठीक है ना, उसके बाद क्या होगा, बिहेवियर क्या होगा, तो आप सडनली क्या करोगे, मान लीजिए आप ऐसे चल के मतलब कि पैदल चल रहे थे, पैदल चल रहे थे, तो सडनली कोई है ना, तो एक चुभ गया है ना, कांटा चुभ गया, तो उसके बाद आप क्या करोगे, सडनली आपकी पैर जो है आप ऊपर आपकी तरफ, समझ रहे हो ना, ऊपर की तरफ ऐसे खींच लोगे। वो चीज़ जो है, ये चीज़ आप भी ऐसे करोगे। मान लीजिए कि छोटे बच्चा जो भी पहले किसी को नहीं दिखा है कि पैर में कांटा चुभने के बाद ऐसे किया जाता है, या मान लीजिए कोई एक गरम की तवा है, है ना, हॉट तवा है, तो या कोई भी हॉट पॉट है, एकदम आ, उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, सडनली आपकी यहाँ पे कोई भी स्किन की कोई भी पार्ट, हैंड हो सकता है कि कोई भी पार्ट हो सकता है, टच हो गया, तो आप सडनली क्या करोगे, खुद की तरफ खींच लाओगे। ये आप भी करोगे। एक मतलब कि न्यू बॉर्न बेबी जो है ना, जो भी पहले दो चार दिन पैदा हुआ है उसके साथ भी करोगे वो, वो भी ऐसा करेगा। तो क्यों? क्योंकि उनकी जो जीन है, ये जो जीन है प्रेजेंट रहता है, ठीक है ना, ये जो जीन है प्रेजेंट रहता है। जैसे कि अभी हमने बात किए थे सालिवेशंस के बारे में, साले, सालाइवा सिक्रेशंस, हालांकि ये दो चीज़ होता है, तो एक ऑटोनोमस होता है, ठीक है। एक्चुअली क्या है ना, जो फूड की जो फ्रैगनेंस है, ठीक है ना, फूड की जो फ्रैगनेंस है ये स्टिमुलस की तरफ काम करेगा। हमारे बॉडी के अंदर वो जीन है, ठीक है, वो जीन क्या करेगा, सेल में रिसेप्टर क्रिएट करेगा, ठीक है ना। जीन है तो जीन है तो यहाँ से आरएनए बनेगा, मतलब डीएनए, डीएनए आरएनए बनेगा, आरएनए से प्रोटीन बनेगा। एंड जो रिसेप्टर्स होते हैं वही तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन में जो प्रोटीन है वही तो रिसेप्टर होते हैं। तो वो रिसेप्टर हमारे जो सेल्स के अंदर ऐसे प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। जब भी कोई आ, मतलब कि जब भी आ, जो वही पर्टिकुलर जो फूड मटेरियल है उसकी जो फ्रैगनेंस है आसपास आपको ऐसे निकलेगा तो वो जाके बाइंड हो जाएगा रिसेप्टर के साथ। रिसेप्टर के साथ बाइंड हुआ, उसके बाद जो है रिस्पॉन्स जनरेट होगा, मतलब कि उस पर्टिकुलर सेल से सालाइवा सिक्रेशन होने लगेगा। क्लियर हुआ आपको चीज़ें? तो वो जीन प्रेजेंट है बॉडी के अंदर, इसलिए ये चीज़ हो रहा है। एंड याद रखिए innate behavior जब भी होगा तो ये स्टेरियोटाइपिक होता है। कुछ टर्म आप याद रखिए ताकि क्लियर होगा, ठीक है। स्टेरियोटाइपिक, स्टेरियोटाइपिक का मतलब है कि कभी भी चेंज नहीं होगा, ठीक है ना, कभी भी चेंज नहीं होगा और जितने भी ऑर्गेनिजम्स में होगा वही इक्वल तरीके की होगा, ठीक है ना। जो लर्न्ड बिहेवियर होता है डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के लिए डिफरेंट डिफरेंट होता है, ठीक है। लेकिन जो innate behavior होता है जितने बार होगा वैसे ही होगा और जितने ऑर्गेनिजम्स के अंदर होगा वैसे ही होगा। क्लियर हुआ? जैसे देखिए, मान लीजिए आपकी पैर में कांटा चुभ गया या हॉट पॉट में आपके हाथ लग गया, तो इस टाइम पे जैसे आपने आपकी जो हाथ है अपनी तरफ खींच के लाए थे, कल भी ऐसा होगा, ऐसे ही करोगे, समझ रहे हो ना। आप भी ऐसे करोगे, मैं भी ऐसे करूँगी, सब लोग वैसे ही करेंगे और जितने बार होगा वो भी वैसे ही होगा। तो ये एक फिक्स्ड एक्शन पैटर्न होता है, ठीक है ना, ये एक फिक्स्ड है, फिक्स्ड रहता है चीज़ें एंड ये चेंज नहीं होता है, that is the stereotypic होता है। तो आप innate behavior के लिए याद रखिए, ये तो पहला चीज़ है कि इनबॉर्न होता है, दूसरा चीज़ होता है कि स्टेरियोटाइप होता है, चेंज नहीं होगा। तीसरा टाइप होता है उसको जीन कंट्रोल करता है, ठीक है ना, उसको जीन कंट्रोल करता है एंड स्टेरियोटाइपिक not changed होता है और जितने में जि, जिस ऑर्गेनि सारे ऑर्गेनिजम्स में इक्वल टाइप में होगा। कोई एक लर्न्ड बिहेवियर के बारे में हम बात करेंगे। लर्न्ड बिहेवियर, लर्न्ड बिहेवियर क्या, आपने वो चीज़ दिख कर, ठीक है ना, तो वो चीज़ों को आपने अक्वायर किया तो हम उसको लर्न्ड बिहेवियर कहते हैं। लर्न्ड बिहेवियर जो है वो learning कैटेगरी में आएगा, ठीक है ना। learning जैसे मान लीजिए आपकी अभी जो राइटिंग है, है ना, जो लिखना, ये भी एक learning behaviour है। आप लर्न करके मतलब कि उस चीज़ों को लर्न किए, उसके बाद आप खुद ही, क्योंकि पर्टिकुलरली जैसे मान लीजिए हम सब लोग मतलब कि इंग्लिश जो है एबीसीडी लैंग्वेज हो वो सीख लेते हैं, लेकिन जो हर एक स्टेट की मैक्सिमम हमारे इंडिया की बात करेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज है। तो आप जिस स्टेट पर हो उस स्टेट की जो मदर टंग है उस ये चीज़ आपको पता है। हिंदी हम लोग सब सीख लेते हैं क्योंकि हम इंडिया में पैदा है, एंड इंग्लिश जो है हमारा ऑफिशियल लैंग्वेज है तो उसको सीख लेते हैं। तो इसी तरीके से मान लीजिए जिस स्टेट के अंदर हिंदी चल रहा है उन बच्चे को और कोई दूसरे स्टेट की कन्नड़, मलयालम या बंगाली या उड़िया कुछ भी पता नहीं रहेगा, समझ रहे हो ना, क्योंकि वो वो उनकी कोई ज़रूरत नहीं है तो वो चीज़ वो लर्न नहीं करते हैं। लेकिन जिस स्टेट में उनका अपना लैंग्वेज है उसको सीखना पड़ता है, और हिंदी उसके बाद इंग्लिश, ये तीन लैंग्वेज उसको सीखना पड़ेगा, समझ रहे हो ना, वो learning चीज़ें होता है। और जैसे आप बोलोगे लैंग्वेज सबके लिए इक्वल है क्या? सबके लिए तो इक्वल नहीं है, ठीक है। अच्छा, जो लोग पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहे वो इंग्लिश क्यों से <laughs> समझ मतलब कि लर्न करेंगे? वो आप बोलोगे सारे लोग इंग्लिश सीख रहे हैं, नहीं, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। अच्छा, तो क्लियर हुआ। तो learning हम यदि बात करेंगे बिहेवियर, कुछ बिहेवियर हम किसको कहते हैं, स्टिमुलस के लिए रेस्पॉन्स कैसे रेस्पॉन्ड हो रहा है उसको बारे में हमने देखा। हमने देखा कि दो तरीके के होता है कि इनेट होता है, एक होता है आपकी एक्वायर्ड, है ना। An example of associative learning would be, so देखिए एसोसिएटिव learning का मतलब learning आ रहा है, इसका मतलब है कि ये इनेट इम्यूनिटी की बात नहीं हो रहा है, ये सॉरी इम्यूनिटी बोल रही हूँ, मतलब कि innate behaviour की बात नहीं हो रहा है, ये एक्वायर्ड बिहेवियर की बात हो रहा है, ठीक है ना, एक्वायर्ड बिहेवियर की बात हो रहा है। ये बोल रहा है कि एसोसिएटिव एसोसिएटिव learning हम किसको कहेंगे, ठीक है ना। जो आपकी रहा है एक्वायर्ड learning जो होता है, एक्वायर्ड learning की बहुत सारे टाइप्स है, हम टाइप्स ऑफ एक्वायर्ड बिहेवियर देख लेंगे, एक्वायर्ड बिहेवियर के टाइप्स देख लेंगे। एक होता है हैबिचुएशन, हम डिस्कस कर लेंगे क्योंकि क्वेश्चंस तो हम करेंगे, आपको वो चीज़ें रिकल होना भी ज़रूरी है, ठीक है ना। हैबिचुएशंस हो सकता है कि इस बार हैबिचुएशन से क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। हैबिचुएशन, हैबिचुएट हो जाना, मान लीजिए बार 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 कोई जो स्टिमुलस आ रहा है, पहली बार मान लीजिए कोई एक साउंड आया, ठीक है ना, आप सडनली क्या करोगे, रेस्पॉन्स जनरेट करोगे, कहाँ से ऐसे हो रहा है, कहाँ से ऐसे हो रहा है। मान लीजिए फ्रिक्वेंटली इस पर्टिकुलर एरिया से साउंड आ रहा है तो आप क्या रिस्पॉन्ड करोगे, नहीं करोगे, ठीक है ना। इसको हम बोलते हैं हैबिचुएशन। हैबिचुएशन हैबिचुएटेड हो जाते हैं, जो स्केयर क्रो होते हैं, ठीक है ना, स्केयर क्रो होते हैं, जो जैसे फार्मर हो गया, उन्होंने अपनी पैडी फील्ड में कोई चीज़ उगा रही है तो उसको जो बर्ड्स वगैरह क्या करते हैं, खा लेते हैं, इसलिए वो क्या बनाता है, एक स्केयर क्रो बनाता है, मतलब कि ऐसे आ, ऐसे स्ट्रॉ में ऐसे बना लेगा, उसका हाथ पैर ऐसे कर लेगा और यहाँ पे एक पट ऐसे लगा लेगा, तो तो उसको जो क्रो वगैरह होते हैं उसको स्केयर करते हैं, है ना, उससे डर लगता है। लेकिन जब वो कॉन्स्टेंटली वो चीज़ों को देखेंगे, अरे ये तो वहीं पे खड़ा है और ये तो मोबाइल भी नहीं दिख रहा है, ठीक है। एक आया था व्हाट्सएप पर, आ, मतलब कि क्रो, एक क्रो दूसरे क्रो को बता रही हैं, ठीक है ना, कि अच्छा ये तो ये इंसान कभी भी नहीं हो सकता है, क्यों? क्योंकि वो मोबाइल मतलब कि ऐसे झुककर मोबाइल नहीं दिख रहा है, ऐसे खड़ा है, तो इसलिए <laughs> आप बेफिक्र होके ये पूरा का पूरा जो ज़मीन में जितना भी है उसको खा लेंगे, ठीक है, क्योंकि वो मोबाइल नहीं दिख रहा है। तो वही बात है कि हैबिचुएशंस का मतलब है कि वो कंटिन्यूसली ये चीज़ों को देखेंगे देखेंगे तो हैबिचुएट हो जाएंगे, उसके बाद वो स्केयर नहीं करेंगे, ठीक है, स्केयर को हैबिचुएशंस हो गया। उसके बाद एक होता है एसोसिएशन, एसोसिएशन, habituation, एसोसिएशन। फिर हम देखेंगे एसोसिएशंस में हम देखेंगे क्लासिकल कंडीशनिंग, और एक होता है ऑपरेंट कंडीशनिंग, तीसरा होता है ऑब्जर्वेशनल कंडीशनिंग, ठीक है ना। एसोसिएशन, एसोसिएशन जो learning होता है, मतलब कि एक्वायर्ड learning होता है, उसमें हम देखेंगे क्लासिकल कंडीशनिंग। क्लासिकल कंडीशनिंग एक होता है, एक होता है आपका ऑपरेंट कंडीशनिंग, ऑपरेंट कंडीशनिंग, और तीसरा होता है ऑब्जर्वेशनल learning, ऑब्जर्वेशनल, ठीक है। अच्छा, जो क्लासिकल कंडीशनिंग होता है, क्लासिकल कंडीशनिंग जो हमने बात की है एसोसिएटिव learning की, ठीक है ना, एसोसिएटिव learning की, या मतलब कि कुछ चीज़ों के साथ हम उस चीज़ों को learning करवाएंगे। pavlov के एक्सपेरिमेंट से आपको अच्छे से समझ में आएगा, पहले आप समझ लीजिए, उसके बाद खुद ही उसका जो है ना pavlov की जो कंडीशनिंग था, तो एसोसिएटिव learning हम उसको क्यों कहते हैं, ठीक है। देखिए क्या था, जो pavlov थे उन्होंने डॉग के ऊपर एक्सपेरिमेंट कंडक्ट कर रहे थे, किसके ऊपर, डॉग, और ये जो डाइजेस्टिव सिस्टम्स के बारे में उनका जो स्टडी था, रिसर्च था, उसके ऊपर था। उन्होंने डॉग के ऊपर एक्सपेरिमेंट कंडक्ट कर रहे थे। उन्होंने देखा कि जब भी ये जो डॉग है फूड है ना, फूड दिख रहा है, उसके बाद उनका सैलिवेशंस हो रहा है, ठीक है ना, सैलिवेशंस हो रहा है, खाना देखा सैलिवेशंस हुआ। तो कुछ टाइम के बाद उन्होंने क्या किया, पहले रिंग बजाया, ठीक है ना, रिंग बजाया, ठीक है, रिंग बजाया, उसके बाद जब रिंग बजा है ना, मतलब कि किस दिन तक वो चीज़ें उन्होंने किया, पहले रिंग उन्होंने रैंक किया, रिंग, रिंग बजाने के बाद उन्होंने फूड दिया, फिर तो वो खाना उसको खा लिया, ठीक है ना। अच्छा, तो कुछ दिन उन्होंने ऐसा किया, रिंग पहले मतलब कि किस दिन तक ऐसी चीज़ें बताया, मतलब कि रिंग बजा, फिर उसके बाद खाना आ गया, फिर उनका मतलब उससे अच्छा लग रहा है। तो डॉग के माइंड में एक चीज़ें बन गया कि जब भी रिंग बज रहा है उसके बाद खाना आ रहा है, ठीक है। देखिए खाना को देखकर सैलिवेशन होगा, ये तो नॉर्मल सी बात है, जैसे हमारे बॉडी के अंदर वो जीन है, मैंने आपको पहले से बताई क्योंकि वो जीन प्रेजेंट है, और जब भी वो फूड की जो मॉलिक्यूल्स है, है ना, वो जो स्टिमुलस की तरफ हम ऐसे ले लेते हैं, उसके बाद सैलिवेशन होता है, ये तो नॉर्मल चीज़ है। लेकिन ऐसे कोई आपको अगर रिंग मतलब कि बेल ऐसे लगेगा, ठीक है ना, रिंग बजेगा कोई भी, तो उसके बाद सैलिवेशन होगा, ऐसा तो कोई नहीं है, कुछ नहीं है, ठीक है ना। अच्छा, तो लेकिन डॉग के केस में क्या हुआ, जब उन्होंने इक्कीस दिन तक वो चीज़ उन्होंने किया, रिंग बेल बजा, फिर उसके बाद उन्होंने फूड दिया, फिर सैलिवेशन हो गया। तो उन्होंने क्या किया, 21 दिन के बाद उन्होंने क्या किया, सिर्फ और सिर्फ उन्होंने रिंग बजाया, खाना नहीं दिया, ठीक है ना। उसके बाद भी उनका सैलिवेशन हो रहा है। उन्होंने देखा अच्छा रिंग, क्योंकि उनके दिमाग के अंदर ये सेट हो गया कि रिंग, अभी रिंग बज रहा है, इसका मतलब है कि खाना आएगा, ठीक है ना। तो ये होता है एसोसिएटिव learning. रिंग जो बेल बजने की ऐसा कोई लेना देना नहीं है सैलिवेशन होने के लिए, लेकिन उन्होंने उसको एक learning किया। एंड यदि मान लीजिए वो ऐसा किया सैलिवेशन हुआ, कल भी ऐसे ही करेंगे, रिंग बजाएंगे, फिर खाना नहीं देंगे, सैलिवेशन होगा, मतलब कि 2-3 दिन बाद के बाद वो फिर सैलिवेशन नहीं होगा। तो इसलिए जो एक्वायर्ड learning होता है वो यदि आपने वो जो एक्वायर्ड चीज़ें हैं, जो एक्वायर्ड बिहेवियर होता है, यदि वो प्रैक्टिस नहीं रहेगा वो भी छूट जाएगा, समझ रहे हो ना। ऐसे जो चीज़ों को प्रैक्टिस होना भी ज़रूरी है, तो इसलिए हम उसको एसोसिएटिव learning कहते हैं। कुछ चीज़ों को एसोसिएट करके हमने उसको लर्न किया। सैलिवेशन होने की जो प्रोसेस है, हम रिंग जो बेल के साथ, बेल को रिंगिंग करने के साथ साथ उन्होंने हमको उसको एसोसिएट किए, तो इसलिए हम उसको बोलते हैं एसोसिएट learning, ठीक है। अच्छा, तो जैसे हमने बात किए थे, आपका ये हो गया, ठीक है। अच्छा, learning कहाँ लिख रहे थे, हाँ, तो ये चीज़ हो गया। तो उसके बाद एक होता है कि कंडीशनिंग, जो क्लासिकल कंडीशनिंग, क्योंकि सैलिवेशन होना एक क्लासिकल चीज़ है, एक नॉर्मल चीज़ है। एंड एक होता है ऑपरेंट कंडीशनिंग। ऑपरेंट कंडीशंस का मतलब होता है कि trial and error method में जो चीज़ लर्न किया जाता है, मतलब कि पहली बार आप करोगे उससे गलती होगा, फिर ट्राई करोगे फिर गलती होगा, trial error, ठीक है ना। फिर आप बोलोगे नहीं यहाँ से ये हो रहा है, फिर और एक बार वो चीज़ करना है। स्किनर ने एक एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किए थे trial and error method के ऊपर। उनका जो एक्सपेरिमेंट था उन्होंने एक रैट के ऊपर कर रहे थे, ठीक है ना। इन्होंने लीवर बेल एक केज के अंदर रैट को डाला, ठीक है ना, रैट को एक केज के अंदर डाला, डालने के बाद ऐसे कुछ था, हाँ, तो रैट को इस केज के अंदर डाला, यहाँ पे एक रेड लाइट की लीवर बनाया, एक एक ग्रीन लाइट की, ठीक है ना, ग्रीन लाइट की। जब इस रैट ने रेड लाइट को टच करेगा उनको शॉक, इलेक्ट्रिक शॉक मिलेगा, ठीक है ना, इलेक्ट्रिक शॉक। लेकिन जब वो ग्रीन लाइट को, ग्रीन लीवर को ऐसे प्रेस कर लेगा, उसको खाना, फूड एंड वाटर मिल जाएगा। तो उन्होंने क्या किया, उसको क्या पता है कौन से मतलब कि स्विच दबाएंगे या लीवर दबाएंगे। उसके बाद जब उन्होंने रेड लाइट को टच किया, मतलब कि रेड लीवर को प्रेस किया, उसको शॉक लगा, इलेक्ट्रिक शॉक लगा, तो वहाँ से वो फिर उन्होंने देखा फिर क्या दो लाइट है, इस लाइट को टच करने से ऐसे मिल रहा है, तो उन्होंने फिर क्या किया, ग्रीन लाइट को टच किया, मतलब लीवर को प्रेस किया। जब प्रेस किया फूड आ गया, ठीक है ना। वो स्किनर ने एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किए थे, उसको हम ऑपरेंट कंडीशनिंग कहते हैं। वो trial and error method में किया जाता है, ठीक है। आ, आपने बहुत सारी चीज़ें भी सुने होंगे, एक, एक कमरे के अंदर आ, कुछ बनाना था, ठीक है ना, बनाना था, आ, क्योंकि वही चीज़ ह्यूमन को और दूसरे एनिमल से अलग करते हैं, ठीक है ना। बनाना था और वहीं पे कुछ जो कार्टून होता है ना, कार्डबोर्ड कार्टून होता है, उसके अंदर इस रूम में ऐसे रखा गया था, ठीक है। और कुछ मंकी को उस यहाँ पे छोड़ा गया तो इस रूम पे, ठीक है ना। तो फिर क्या हुआ, तो उन्होंने जब कोशिश किए, ठीक है ना, जो बनाना है उसको खाने के लिए, तो उतना इतना हाइट में था कि मंकी वहाँ तक नहीं पहुँच पा रहे थे वहाँ तक। फिर कुछ टाइम के बाद उन्होंने क्या किए, उन्होंने ये चीज़ किया, ठीक है ना, स्टैकिंग किया एक के ऊपर एक, किसको, ये जो कार्डबोर्ड की जो कार्टून था उसको स्टैकिंग किया, स्टैकिंग करने के बाद उसके ऊपर खड़ा होके बनाना ले। तो ये जो मेथड होता है, मतलब कि सिचुएशंस की अकॉर्डिंग फिर जो है ना चीज़ें बन, बदल बदल जाता है। ये चीज़ जो है थोड़ा मामल के अंदर बेहतरीन डेवलप्ड है दूसरे एनिमल्स की अकॉर्डिंग। तो स्किनर की एक्सपेरिमेंट ऑपरेंट कंडीशनिंग क्या होता है, trial and error method, I hope आपको चीज़ें क्लियर हुआ, ठीक है। तो देखिए, an example of associative learning would be classical conditioning, operant, operant conditioning, Pavlov conditioning, all of the above. तो एसोसिएटिव learning में हमने देखा ये तीन चीज़ें आएगा, ठीक है ना। मैंने बात किया ना कि एक्वायर्ड बिहेवियर जो होता है, एक तो हैबिचुएशंस होता है, दूसरा होता है एसोसिएशन। एसोसिएशन आपके तीन तरीके के होता है, एक क्लासिकल कंडीशनिंग होता है, ऑपरेंट कंडीशनिंग होता है, एक ऑब्जर्वेशनल, ऑब्जर्वेशनल learning और जिसको हम इमिटेशंस भी कहते हैं, ऑब्जर्वेशनल learning या हम उसको इमिटेशंस भी कहते हैं। इमिटेशन, मिमिक्री करना, कॉपी करना, ठीक है ना। आप लोग भी करते हो टीचर लोगों की, हम लोग कर लेते हैं ना, जब कॉलेज की जो कुछ टीचर होते हैं ओके ओके कुछ होते हैं, मतलब कुछ ऐसा स्पेसिफिक टर्म ऐसे आ, बोलते हैं क्लास में, और बच्चे बाद में उसको हॉस्टल में या रूम में <laughs> जाके, या मतलब मान लीजिए जब टीचर नहीं है उस पर्टिकुलर टीचर की, ठीक है ना, मैं आपसे पूछ रहा हूँ दोस्तों, ठीक है ना, मतलब कुछ ऐसे हम मिमिक्री कर लेते हैं, कोई दूसरी कोई आ, कोई कुछ हीरो या कुछ लोगों की पर्टिकुलर इमेज जो है ना, सॉरी इमेज बोल रहे हो, जो वॉइस है, है ना, आ, मैं आपसे पूछ रहा हूँ दोस्तों, तो ये ये जो चीज़ें है कुछ इस तरीके से मिमिक्री कर लेते हैं। तो वो होता है क्या, ऑब्जर्वेशनल learning. आपने उन लोगों को देखा और जिस लोगों का बार बार देख रहे हो उसकी जैसे ही आप बात करने लगोगे, ठीक है ना। अच्छा, तो क्या हो जाएगा क्लास ये और जो है ना एसोसिएटिव learning में ये तीनों आ जाएगा। तो आप यदि नोट डाउन कर रहे हो तो नोट डाउन कीजिए कि आ, जो बिहेवियर होता है वो दो तरीके के होता है, एक होता है इनेट, दूसरा होता है एक्वायर्ड। इनेट इसको हम इनबॉर्न भी कहते हैं। एक्वायर्ड में हम देखेंगे टाइप्स ऑफ एक्वायर्ड बिहेवियर में एक तो होता है habituation, दूसरा होता है एसोसिएशन। हैबिचुएशन क्लियर हुआ, हैबिट बन गया। आप बार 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 एक स्टिमुलस से जब कांटेक्ट में आओगे उतना रेस्पॉन्ड नहीं होगा, ये सेम टाइप के रेस्पॉन्ड होगा क्योंकि आपने बार बार सेम चीज़ों को कर रहे हो। एसोसिएशन learning जो होता है, कुछ चीज़ों से जुड़ के हम चीज़ें करते हैं, उसमें क्लासिकल कंडीशनिंग आ जाएगा, जहाँ पे क्लासिकल चीज़ों को हम करते हैं, नॉर्मल चीज़ों को लेके करते हैं। एक ऑपरेंट जो चूहे वाला एक्सपेरिमेंट मैंने बताया, trial and error में लोग जो सीखते हैं, ऑपरेंट जिसको आप trial error भी लिख सकते हो, trial error learning, ठीक है। और थर्ड में होता है ऑब्जर्वेशनल, ऑब्जर्वेशनल learning. ऑब्जर्वेशनल learning को हम इमिटेशन भी बोलते हैं। इमिटेशन मिमिक्री होता है, मिमिक करना, कॉपी करना, किसी नकल करना कोई दूसरे लोगों को, ठीक है। अच्छा, तो इसकी है, ये थर्ड नहीं है, वो ये जो थर्ड है, इस, ये चीज़ों की थर्ड है, मतलब कि ऑब्जर्वेशनल इसकी है, ठीक है। अच्छा, तो हैबिचुएशन, एसोसिएशन। अब थर्ड में देखेंगे, और एक होता है learning, लैटेंट learning जो होता है, latent T N T, latent learning. Latent learning का मतलब होता है कि कुछ चीज़ें आपको पता है लेकिन आप एक पर्टिकुलर टाइम पे उसको अप्लाई करोगे, है ना। जब मतलब कि जब तक ज़रूरत नहीं पड़ेगा तब तक हम वो चीज़ नहीं करेंगे। जैसे मान लीजिए आप लोग हो गए, ठीक है, मान लीजिए कैसे क्या कुकिंग के बारे में बात करेंगे, कुकिंग कैसे किया जाता है पता है, लेकिन मम्मी है आप तो नहीं करोगे। मान लीजिए मम्मी घर पे नहीं है, जोमाटो स्विगी जोमाटो की फैसिलिटी उस दिन अवेलेबल नहीं है, तो कर लेंगे, कुछ ना कुछ करके तो कर लेंगे, ठीक है ना। मैगी तो बना लेंगे, कुछ ना कर सकते हो तो, ठीक है। लैटेंट learning ये भी चीज़ आपने खुद ही किए होंगे, ठीक है ना। घर में ऐसे होता है, मम्मी लोग है, ऐसा नहीं कि आप ऐसे पर्टिकुलर नहीं सीखते हो, लेकिन पता है, थोड़े बहुत पता है कुछ तरीके कैसे कुकिंग किया जाता है, ऑटोमेटिक हो जाता है, ऐसा कोई नहीं कि कुछ आपको learning करना पड़ेगा। अरे वैसे ही आजकल सबको तो learning हो रहा है, मतलब मिल रहा है। अच्छा, लैटेंट learning क्या हुआ, आप ऐसे लिख सकते हो, some learning you know but apply at a particular time, मतलब कि जब ज़रूरत पड़ेगा तभी आप उसको अप्लाई करोगे, ठीक है। अच्छा, फिर होता है imprinting. imprinting, देखिए imprinting क्या होता है, वो भी एक तरीके की मिमिक्री होता है, लेकिन ये आप, आप क्या है ना, एक क्रिटिकल टाइम पीरियड के अंदर यदि उस चीज़ को एक्सपोज हो गए तो आपके अंदर आ जाएगा। जैसे क्या हुआ, जो एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया गया था imprinting में, जो पैदा हुआ, जो डक है, डक तो नहीं गुज थे, है ना, गुज थे, जो गुज थे ये बार्थ होने की फोर्टी एट आवर के अंदर उन्होंने जिसको देखेंगे उसको अपने फादर समझ लेंगे, समझ रहे हो ना। इतने इतने मतलब कि 48 आवर के बाद किसी को दिखना है तो फादर नहीं समझेंगे। तो जब उन्होंने 48 आवर के विदिन, विदिन 48 आवर किसी को देख लिया तो उसको उनकी फादर या पेरेंट्स समझ लेंगे, समझ रहे हो ना। एक पर्टिकुलर क्रिटिकल पीरियड में वो जो चीज़ों को उन्होंने देख लिए उस, उसके दिमाग में उनका चीज़ें बन जाएगा, पिक्चर बन जाएगा, उसको हम imprinting कहते हैं। वो जैसे करने लगेगा वो भी ऐसे करेंगे। जो, अ, गूज की एक पर जो एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किया गया था, जो, जो इवोल्यूशनरी इथोलॉजिस्ट थे उन्होंने जैसे जैसे जो चीज़ कर रहे थे गूज वैसे ही कर रहे थे, जो नया गूज बनी वैसे ही, ठीक है ना। अच्छा, सो, हाँ, चार पाँच में होता है इनसाइट learning. इनसाइट, इनसाइट आप सबने सुने होंगे, इनसाइट learning आप लोग तो समझदार लोग हों, ठीक है ना। इनसाइट आपने सुना है, कॉग्निटिव या प्रॉब्लम सॉल्विंग learning, ये तो, ये तो ज़्यादा मतलब कि अच्छा खासा learning होता है इनसाइट या प्रॉब्लम सॉल्विंग learning है। प्रॉब्लम, कोई भी एक प्रॉब्लम में आप फंस जाने के बाद, आ, जो चीज़ें, जो मैंने इस वाला मंकी एंड बनाना वाला एग्जाम्पल ले लीजिए, मंकी बनाना मतलब कि बनाना था, मंकी वहाँ तक नहीं पहुँच पा रहा था, लेकिन उन्होंने आसपास देखा, देखने के बाद उनको कार्टून नजर आया, फिर उसके बाद उन्होंने स्टैकिंग करने लगा एक के ऊपर एक, तो उनका हाइट उस कार्टून के ऊपर खड़े होकर बनाना ले आए, ठीक है। तो ये होता है इनसाइट learning, मतलब है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग, है ना, प्रॉब्लम सॉल्विंग। आप, आप लोगों के पास वो रहना ज़रूरी है, प्रॉब्लम सॉल्विंग, क्योंकि आप इंसान हो, कोई भी प्रॉब्लम को हमेशा क्या मतलब कि ऐसा कंप्लेन मत कीजिए, सॉल्यूशन ढूंढिए, सॉल्यूशन ढूंढिए, सॉल्यूशन ओरिएंटेड माइंड सेटअप बनाइए हमेशा। कुछ लोगों ने ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, हो गया, हो गया, क्या हो गया, उसके बाद क्या हो सकता है, मतलब और क्या क्या पॉसिबिलिटी है, इस एंगल से जब चीज़ों को आप देखोगे तो आपकी लाइफ जो है ना वो बदल जाएगा। कुछ लोग होते हैं ना प्रॉब्लम, प्रॉब्लम है, ऐसा है, ऐसा है, मेरा तो प्रॉब्लम ऐसा है वैसा है, और कुछ लोग वैसे ही प्रॉब्लम में भी आगे निकल जाते हैं क्योंकि उनके माइंड सेटअप ऐसे हैं, ठीक है ना। माइंड सेटअप आप भी, ये एक learning चीज़ है, है ना, ये एक्वायर्ड है, ऐसा नहीं कि इनबर्न है, आप चाहोगे तो उसको बदल सकते हो। हमेशा फोकस कीजिए कि क्या, और भी एक चीज़ होता है क्या ना, मान लीजिए वही पर्टिकुलर सेम प्रॉब्लम है, कोई आपकी दोस्त आपको बता रही हैं तो आप उनके लिए सलाह दे सकते हो, उनकी प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो। लेकिन खुद ही जब आप एक कोई भी प्रॉब्लम में फंस जाओगे, आप रोने लगोगे या स्ट्रेस लेने लगोगे, ठीक है, हाँ रोना स्ट्रेस लेना वो थोड़ी बात के लिए, थोड़े टाइम के लिए सही है, जब ये मतलब कि बहुत ज़्यादा परेशान लग रहा है थोड़ा रो लीजिए चलेगा, लेकिन <laughs> मतलब कि रो के बैठना नहीं है, ठीक है। तो क्योंकि हम ऐसा ही होता है, मान लीजिए हमारे साथ भी ऐसे होता है, कोई दोस्त लोग आए, कोई खुद उनका प्रॉब्लम बताई, हाँ हम उसको इमीडिएटली सोल्यूशन बता देते हैं, लेकिन जब खुद ही कोई प्रॉब्लम में आ जाते हैं हम सोल्यूशन नहीं बता पाते हैं क्योंकि हम उलझ रहते हैं उस प्रॉब्लम के अंदर। तो आप जब भी कोई प्रॉब्लम आएगा आप सोचोगे कि हाँ मान लीजिए मुझे कोई प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम से गुजरने के लिए कोई कुछ पूछेगा मैं क्या-क्या बता सकती हूँ, ठीक है ना। खुद को अलग कीजिए, ठीक है, खुद को अलग कीजिए, क्योंकि खुद को अलग करना भी हम लोगों को पता नहीं है। हम समझ लेते हैं बॉडी है और हम है, मेरा बॉडी है, मैं हूँ, मैं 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 हूँ, ठीक है। आप अपने से मतलब कि अलग करके, जैसे टीवी वगैरह में देखा है ना, तो <laughs> उनका जो और एक जो है ना बन जाता है डुप्लीकेट कॉपी और वो उसको बात करता है, तो आप खुद को थोड़ा ऐसे समझ लीजिए, ठीक है, क्योंकि वैसे ही हम सब ऐसे ही होते हैं, हम कॉन्शियसनेस है, ठीक है ना। ह्यूमन क्या है, ह्यूमन कॉन्शियसनेस है, लोग उसको आत्मा परमात्मा पता नहीं क्या क्या नाम दे देते हैं, ये एक कॉन्शियसनेस है। एंड आपकी जो फिजिकल बॉडी है, फिजिकल बॉडी के अंदर कुछ मॉलिक्यूल्स है, मॉलिक्यूल्स है जो कुछ केमिकल्स है, ये लगातार कुछ रिएक्शंस कर रही हैं, जिस वजह से एनर्जी बन रहा है, ठीक है, जिस वजह से वो जिंदा है। जब वो काम करना बंद करेंगे, जो काम करना जब बंद कर लेंगे तो वो डेथ हो गया, ठीक है ना, काम करना बंद कर, कोई भी किसी भी वजह से फेल हो गया, चीज़ें नहीं होगा। तो क्या है लाइफ, वही तो केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन और रिएक्शंस की चीज़ें होता है, ठीक है। तो इसलिए आप ऐसे समझ लीजिए, जब आप ऐसे सोचोगे ना, आपकी कोई एज नहीं है, आपकी कोई जेंडर नहीं है, ठीक है ना, तो हम लोग वहीं पे फंस जाता है, ठीक है ना, फंस जाते हैं वही, अच्छा मैं लड़का हूँ लड़की हूँ, ऐसे उससे ऊपर थोड़ा सोचिए ताकि आपको प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, नहीं तो वहाँ पे उलझ जाओगे, ठीक है ना। आप अलग हो और ये फिजिकल बॉडी, क्योंकि ये तो मेटाफिजिक्स है ही नहीं, ऐसा नहीं है कि आप उसको फिजिक्स मतलब फिजिक है, बॉडी है, आप उसको मेंटेन करने के लिए कुछ काम करना पड़ेगा, इसलिए नौकरी कर रहे हो। आप बोलोगे फिर आत्मा परमात्मा तो आगे, फिर काम क्यों करेंगे, नहीं, आप, आप आपकी बॉडी की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो लेना है ना, ये फिजिकल बॉडी है, आप उसको टच कर सकते हो, ये मेटाफिजिक्स तो नहीं है, ठीक है। तो इनसाइट हो गया। फिर हम स्पेशियल learning देखेंगे। स्पेशियल learning स्पेस के अकॉर्डिंग, ठीक है ना, ये भी एक चीज़ होता है, या जिस एरिया में आप रहते हो उस एरिया की, है ना, उस एरिया की आपको सारे कुछ चीज़ें पता है, ठीक है ना। अच्छा, साहू वेराइटी स्टोर में अच्छा स्वीट्स बन रहा है, ठीक है। अच्छा, कुछ ऐसा पर्टिकुलरली ऐसे होता है, हम्म, वहाँ पे आ, कुछ पर्टिकुलर है ना, वहीं पे बर्गर अच्छा मिल रहा है, वहीं पे पिज़्ज़ा है ना, उनका आइसक्रीम बहुत अच्छा है। तो स्पेशल learning आपको पता है, इस रास्ते में जाओगे यहाँ पे इलेक्ट्रिक पोल आएगा, ऐसे आएगा, उसके बाद हम वहीं पे चले जाएंगे, एड्रेस ऐसे ही है। तो स्पेशल मतलब स्पेस रिलेटेड learning होता है, ठीक है। तो आपको क्लियर हुआ, जब भी क्वेश्चन आएगा एसोसिएटिव learning में ये तीनों इंक्लूड हो जाएंगे। अलग दे a song bird that uh, hears the songs of their uh, of other species as well as its own species. तो ये भी एक होता है कि एक पर्टिकुलर जो बर्ड्स होता है, ठीक है, तो ये बोल रहा है कि मान लीजिए ब्रीडिंग सीजन जब आएगा, जब ब्रीडिंग सीजन आएगा सारे क्या करेंगे, सॉन्ग जो जितने ये सॉन्ग बर्ड होते हैं, जैसे कुक्को वगैरह हो गए हैं ना, कोयल जिसको बोलते हैं, कुक्को वगैरह हो गए, वो क्या करेंगे ना, वो गाना ऐसा होता है कि मतलब कुक्को भी गाना मतलब कि वो भी सिंगिंग करेगा, दूसरे बर्ड्स भी सिंगिंग करेंगे। वो बोल रहा है कि कैसे उनकी पर्टिकुलर पार्टनर, जैसे कि कुक्को एक मेल कुको जो है सिंगिंग कर रहा है उसको ही फीमेल कुको ही पहचान के आएगा, ठीक है ना। वो कैसे होता है, own species but need practice, ठीक है ना। तो उसके बाद वो उनको प्रैक्टिस होना चाहिए, जो सिंगिंग करना, बर्ड की जो सिंगिंग होना, क्योंकि वो चीज़ होता है सिंगिंग करना एक, एक learning बिहेवियर होता है जिसमें वो चीज़ को प्रैक्टिस किया जाता है, ठीक है। अच्छा, the level of specificity of signals may be, अच्छा जो भी मैंने बात किया बिहेवियर क्या होता है, कोई भी स्टिमुलस आएगा उसके बाद रिस्पॉन्स जनरेट करेंगे। वो बोल रहा है कि लेवल ऑफ स्पेसिफिसिटी सिग्नल, जैसे, अ, जो रिप्रोडक्टिव सिग्नल हो गया, कोई जैसे, अ, जो फ्रॉग होता है ना टॉर टॉर आवाज़ करते हैं, अभी रेनी सीजन आ गया, आप देखोगे कटक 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 ऐसे करके जो टॉर टॉर आवाज़ करते हैं, तो वो स्पेसिफिक स्पेसिफिक होना चाहिए, मतलब कि फ्रॉग बुला रही है उसका मतलब उनकी पार्टनर आना चाहिए, और फ्रॉग बुला रही है स्नेक आ जाएगा तो क्या होगा, ठीक है ना। स्पेसिफिक स्पेसिफिक होना चाहिए, इंडिविजुअल स्पेसिफिक होना चाहिए, एनोनोमस भी होना चाहिए, ठीक है। तो तभी जाके जो सिग्नल है पर्टिकुलर, अ, वही, जैसे मान लीजिए आपकी फेवरेट खाना कुछ अलग है, ठीक है ना, किसी बच्चा को गोलगप्पा देखने के बाद उसको लाल आ जाता है, स्पेसिफिक हो गया आपके लिए, वो स्पेसिफिक हो गया। इसी वजह को अच्छा ये बहुत हाइजेनिक नहीं है, ठीक है ना, वो तो मतलब कि जो आपकी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर की जो लैट्रिन बाथरूम है सोच है ना, उसकी फ्रंट में उन्होंने बना रही है, ठीक है ना, वहीं से पानी ले आता है, ठीक है। तो इस ये सोचकर उनके बा-, दिमाग के अंदर सेलिब्रेशंस नहीं होगा, वो लगे अच्छा वो तो मतलब कि जो, आ, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है, वो जो उनका जो शौचालय है, है ना, लैट्रिन है, उसकी फ्रंट में वो खड़े होकर ठेला में गोलगप्पे बेच रहा है, ये सोचकर आपको तो सेलिब्रेशंस कभी भी नहीं होना नहीं होगा, क्योंकि लगे अच्छा पानी तो वहीं से आ रहा होगा, ठीक है। तो इसलिए स्पेसिफिक होना चाहिए। Increased response to an increase, uh, light intensity is called. हाँ अच्छा, ये हम देखेंगे काइनेसिस, ये सारे डिफरेंट तरीके के क्या है मूवमेंट होता है, है ना। ये हम देखेंगे इनेट इम्यूनिटी के बारे में। इनेट इम्यूनिटी में किस तरीके से चीज़ें होता है, काइनेसिस क्या होता है, किस तरीके से चीज़ें होता है, हम थोड़ा इनेट इम्यूनिटी के बारे में बात कर लेंगे, ठीक है। देखिए तो आपको एक्वायर्ड इम्यूनिटी क्लियर हो गया, हमने कहाँ देखा था ये चीज़ देखिए, अच्छा हाँ ये एक्वायर्ड इम्यूनिटी की ये टाइप्स देख लीजिए ये, फिर हम देखेंगे इनेट इम्यूनिटी के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अच्छा तो इनेट इम्यूनिटी देखिए, इनेट इम्यूनिटी के टाइप्स देखेंगे, ठीक है, टाइप्स देखेंगे इनेट इम्यूनिटी की। एक होता है काइनेसिस, काइनेसिस, फिर होता है टैक्सिस, Reflex innate immunity आपको क्लियर हो गया तो इनेट इम्यूनिटी जो बात से प्रेजेंट होता है, इनबॉर्न है, इनहेरिटेड बिहेवियर होता है, वो पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग्स के पास आ जाता है, ठीक है ना। ये प्रोग्राम्ड बिहेवियर होता है, ठीक है ना, मतलब कि ऑलरेडी हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम्स में ये प्रोग्राम्ड है, जैसे कि सालिवेशंस होगा, जैसे कि रिफ्लेक्स एक्शन, जैसे मतलब कि गर्म ताव के अंदर हाथ लगेगा तो हम अपनी तरफ खींच के लाएंगे, ऐसा नहीं कि दूर भगाएंगे, है ना, हमारा हाथ दूसरे को दे देंगे, ऐसा भी नहीं होता है। तो ये प्रोग्राम्ड है, ऑलरेडी हमारे ब्रेन को पता है कि कुछ ऐसा रेस्पॉन्ड हो, मतलब कि स्टिमुलस आएगा तो हमको ऐसे ही रेस्पॉन्ड करनी है, ठीक है ना। ये प्रोग्राम्ड है, ये फिक्स्ड एक्शन पैटर्न होता है, एक पर्टिकुलर फिक्स्ड एक्शन पैटर्न में चीज़ें चलता है। स्टेरियोटाइपिक होता है, मतलब कि individual repeats the same pattern of behaviour again and again, जितने बार होगा वो वो चीज़ें उतने बार वो सेम ही होगा। जितने बार आपकी गर्म तावा में हाथ लगेगा अपने अपने तरफ खींचोगे, या आपकी जो आंखों के अंदर कुछ चीज़ें आ गया है ना, इंसेक्ट वगैरह, तो आप ऐसे जो आईलिड्स होता है उसको पलक झपक लेते हो, मतलब कि आईलिड्स को क्लोज करोगे, ऐसा नहीं कि आंखों के अंदर कुछ आ गया तो आप उसको ऐसे दिखोगे, ऐसा तो नहीं है। तो जितने बार होगा ऐसे ही करोगे, ठीक है। अच्छा, it can be can not get modified during the trial and error. ऐसा नहीं है कि जब आप सीख रहे होंगे तो वो चेंज हो जाएगा। Trial and error method में क्या होता है ना, चेंज हो जाता है। जैसे जो मंकी बनाना वाला एग्जांपल दे रहे थे, हो सकता है कि उन्होंने कार्टून देखा और और कोई देखेगा कि अच्छा इससे हैंग करने के लिए तो एक रस्सी है, तो हम क्या करेंगे, इस रस्सी को पकड़ लेंगे, उसके बाद बनाना ले आएंगे। तो trial and error method में कुछ भी चेंज हो सकता है, जो कि लर्नड बिहेवियर में होता है, ठीक है। तो ये चीज़, ये जो स्टेटमेंट मैं बोल रही हूँ ना, ये स्टेटमेंट होके भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, उसको ध्यान दीजिए। ऐसा नहीं कि मैं ऐसे बात कर रही हूँ, ठीक है। अच्छा, तो response stimulus determine govern by the gene. तो उसको जो इनेट इम्यूनिटी की जो रेस्पॉन्स होता है उसको कौन डिटरमाइन करता है, जीन करता है। स्टेरियोटाइप होता है, फिक्स्ड एक्शन पैटर्न होता है, प्रोग्राम्ड है सेंट्रल नर्वस सिस्टम्स के दौरान। ये चार चार बातें याद रखिए। तो उसके हम एग्जाम्पल्स देखेंगे, जैसे काइनेसिस हो गया, टैक्सिस हो गया, रिफ्लेक्स हो गया, इंस्टिंक्टिव है ना, इंस्टिंक्ट बिहेवियर या जेनेटिक बिहेवियर हो गया, इंस्टिंक्ट बिहेवियर, ठीक है ना। कुछ बिहेवियर ऐसा होता है आपको किसी को लर्न करवाने की ज़रूरत नहीं है, जैसे कि पेरेंटिंग हो गया, ठीक है ना। पेरेंटिंग आप लोग वो चीज़ को समझ नहीं पाओगे। पेरेंटिंग जैसे कि ऐसा नहीं है कि किसी को बताना पड़ता है कि आप आपके बच्चों को ऐसे केयर करनी है, वो अपने आप वो इंस्टिंक्ट होता है, ठीक है ना। अच्छा, और एक होता है कि जैसे कि इंस्टिंक्ट बिहेवियर की यदि हम बात करेंगे कि किस तरीके से सेक्सुअल इंटरकोर्स किया जाता है, ये किसी को सिखाना नहीं पड़ेगा, तो वो अपने आप हो जाता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें होता है कि इंस्टिंक्ट बिहेवियर है ना, वो अपने आप पता होता है। तो एग रिट्राइवल और कुको बर्ड चिक फीडिंग बिहेवियर हो गया है ना, कैसे खिलाना है, कैसे खाना है, ठीक है ना। अच्छा, स्पाइडर की वेब मेकिंग पैटर्न है ना, स्पाइडर की वेब मेकिंग पैटर्न होता है, और एक फिक्स्ड एक्शन पैटर्न होता है, F A P fixed action pattern होता है।
तो स्पाइडर की, क्योंकि innate behaviour हम तभी कहेंगे, मान लीजिए तो इन्होंने स्पाइडर के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किए थे जो कि मैं बता देती हूँ, उसके बाद हम चीज़ें चलेंगे, आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर होगा। देखिए learning में क्या होता है, चीज़ें आप लोग सीखेंगे, किससे सीखोगे? आपके पेरेंट्स से सीखोगे चीज़ें, नहीं तो एनवायरनमेंट से, कोई दूसरे लोगों से आपको चीज़ें सीखना है, ठीक है। अच्छा, और जैसे पढ़ाई रिलेटेड तो आप टीचर से सीख लोगे। तो एक्वायर्ड हम या इनर्ट हम किसको कहेंगे, जो पैदा से प्रेजेंट है, जो स्पाइडर मतलब कि स्पाइडर की जो वेब होता है ना, स्पाइडर वेब बनाते हैं, स्पाइडर के एक प्रोटीन होता है स्पिरिनेंट। स्पिरिनेंट जो है ना, ये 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 प्रोटीन से बनी हुई है धागा, ठीक है ना, इतना आसानी से नहीं टूटता है। आप देखोगे कभी स्पाइडर वेब जो जाला लग जाता है ना घर में, आप देखोगे आपकी फेस में ऐसे चिपक जाएगा, ठीक है ना, वो वो प्रोटीन से बनी हुई है सिल्क, ठीक है ना। अच्छा, तो अब हम देखेंगे उनकी जो पैटर्न है ये ऐसे ही होता है, ठीक है, और ये जेनेटिक इनबॉर्न होता है। कैसे उनको पता लगा? एक जब एक नया स्पाइडर पैदा हुआ, ठीक है ना, उन्होंने जब पैदा हुआ इमीडिएटली उनके जो है ना मदर स्पाइडर की डेथ हो गया है ना, या आपने उसको आइसोलेट करोगे, ठीक है ना, अकेला ले आओगे, कोई उनकी कम्युन मतलब कि उनकी एनवायरनमेंट में और कोई दूसरा स्पाइडर भी नहीं होना चाहिए, उनकी पेरेंट्स भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि पेरेंट्स से नहीं नहीं सीखेगा कोई, मतलब कि पड़ोसी से तो सीख लेगा ना, तो आप वो चांसेस भी नहीं रखोगे। तो आप इस स्पाइडर को एक आइसोलेटेड लैबोरेटरी कंडीशंस में डाला, आइसोलेटेड लैबोरेटरी कंडीशंस के अंदर डालने के बाद आपने देखा वो भी वो ऐसे ही क्या है वेब बनाना स्टार्ट कर रहा है। इसका मतलब है कि वो तो उनके जीन में ही प्रेजेंट था कि ऐसे ही वेब बनानी है, ऐसा नहीं है कि वेब कैसे बनाया जाता है वो अपनी पेरेंट्स से सीख लिया, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है ना। तो वो चीज़ों को हम बोलते हैं स्पाइडर वेब जो मेकिंग होता है। तो अब हम देखेंगे काइनेसिस क्या होता है, ठीक है ना। सो काइनेसिस क्या होता है हम बात करेंगे। When organism randomly move and reach the favourable environment. तो ऑर्गेनिजम्स जो है वो एक प्लेस से दूसरे प्लेस को मूव करेगा बट रैंडमली, ठीक है ना, रैंडमली। मान लीजिए इट is space है, है स्पेस बी है, तो ये ऐसे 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 ऐसे, अच्छा बी में आ गया। तो जब रैंडम मूवमेंट होता है हम उसको काइनेसिस कहते हैं। एंड टैक्सिस का मतलब है कि एक डायरेक्शंस में मूवमेंट होगा तो हम उसको टैक्सिस कहेंगे। Movement in response to a direction, तो उसको हम टैक्सिस कहते हैं। जब रैंडमली मूवमेंट होता है तो हम उसको काइनेसिस कहते हैं, ठीक है। तो क्लिनोक्लाइनोसिस होता है, इंटेंसिटी, क्लिनोक्लाइनोसिस का मतलब होता है कि स्टिमुलस की कितना इंटेंसिटी है, ठीक है ना। मान लीजिए कोई आपको बुला रही है, हाँ स्लोली बुला रही है, ठीक है हाँ मैं जाऊँ, कोई आपको इतना जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी आओ, आप ऐसे तेज से भागने लगोगे, समझ रहे हो ना। तो फिर intensity stimulus increases the rate of change in direction, direction की जो है ना, उसके बाद ऑर्थोकाइनेसिस होता है, स्पीड और locomotion affected by external stimuli.
एक्सटर्नल स्टिमुली के ऊपर वो डिपेंड करता है। टैक्सिस जैसे मैंने बात किया कि ये क्या होता है, टैक्सिस जो होता है डायरेक्शनल होता है एंड काइनेसिस जो होता है दैट इज रैंडम होता है। ये पॉइंट आपको याद रखनी है, ठीक है। अच्छा, टैक्सिस में जैसे कि अपोजिट स्टिमुलस के लिए होगा, मैग्नोटैक्सिस होता है, गाल्वानोटैक्सिस होता है, कई तरीके के टैक्सिस होता है, ठीक है ना। मैग्नोटैक्सिस का जो मैग्नेटिक फील्ड होता है ना, बैक्टीरिया वगैरह ऐसे ही मूव करते हैं मैग्नेटिक फील्ड के, जैसे आपने फिजिक्स में पढ़े हैं ना, मैग्नेटिक फील्ड जो होता है बैक्टीरिया की मैग्नेटिक फील्ड के टुवर्ड्स मूवमेंट होता है। गाल्वानोटैक्सिस होता है इलेक्ट्रिक फील्ड के अकॉर्डिंग जो ऑर्गेनिजम्स मूव करेंगे तो उसको <coughs> गाल्वानोटैक्सिस कहते हैं। थिग्मोटैक्सिस होता है, थिग्मो मतलब कि प्रेशर या टच रेस्पॉन्स की आ, कोई टच दे रहा है, ठीक है ना, उसकी मूवमेंट होगा। रियोटैक्सिस होता है वाटर की फ्लो, जिस तरीके से वाटर की फ्लो होता है मूवमेंट उसी डायरेक्शंस में होगा, उसको हम रियोटैक्सिस कहते हैं। मतलब कि डायरेक्शंस वाटर के अकॉर्डिंग हो गया, एक डायरेक्शनल हो गया, ठीक है ना। केमोटैक्सिस केमिकल रिस्पॉन्स की अकॉर्डिंग होता है, जैसे कि ओवम एंड स्पर्म की बात करेंगे, है ना, फर्टिलाइजिन एंटी फर्टिलाइजिन होता है। सी अर्चिन की यदि बात करोगे, फीमेल से निकल रहा है फर्टिलाइजिन एंड स्पर्म की, मेल की स्पर्म से निकल रहा है एंटी फर्टिलाइजिन, तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, तो इसलिए स्पर्म जो है ओवम की तरफ ही मूव करने लगेगा, ठीक है। अच्छा, फोटोटैक्सिस यदि बात करेंगे किसकी डायरेक्शंस में होगा, है ना, फोटोटैक्सिस जो है आपकी लाइट की डायरेक्शंस में जब हो रहा है तो हम उसको फोटोटैक्सिस कहेंगे, ठीक है। अच्छा, लेवल ऑफ स्पेसिफिसिटी तो हो गया, हाँ, increase response to an increase in light intensity, तो यहाँ पे लाइट की इंटेंसिटी इंक्रीज करने से रेस्पॉन्स इंक्रीज हो रहा है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, काइनेसिस कहेंगे या photo positive phototaxis, negative phototaxis. अच्छा, तो ये बेहतरीन मतलब कि इंक्रीज यहाँ पे स्पेसिफिकली उन्होंने लाइट की बात किया तो पॉजिटिव फोटोटैक्सिस हम कहेंगे, ठीक है ना, काइनेसिस नहीं कहेंगे हम उसको, पॉजिटिव फोटोटैक्सिस कहेंगे, क्योंकि सिर्फ उन्होंने ऐसे रैंडम मूवमेंट की बात नहीं तो किया है, ठीक है ना, उन्होंने लाइट को स्पेसिफिकली उन्होंने लाइट के बारे में बात किया, तो टैक्सिस भी कई तरीके के होता है, यहाँ पर तो रैंडम नहीं हो रहा है, तो आंसर क्या होगा, पॉजिटिव फोटोटैक्सिस। क्लियर हुआ? अच्छा, तो उसके बाद देखेंगे which of the following is an example, example of a question about the ultimate causation of a behaviour. तो अल्टीमेट कॉजेशंस क्या होता है देखिए, अल्टीमेट कॉजेशंस, ठीक है, एंड बिहेवियरल कॉजेशंस हम देखेंगे। What is most, uh, what muscles are involved when uh, hummingbird uh, hover over a flower, when the critical period of a imprinting young goats, uh, which hormones must be repre- uh, present at what level to make a female lizard recept-, uh, receptive to male courtship, all of the above.
अल्टीमेट कॉजेशंस के बारे में बात हो रहा है, ठीक है। ये एक learning की एक दूसरा एंगल है, तो हम बात करेंगे। Which of the following is a novel trial and error learning. Trial and error learning क्या होता है, देखिए अभी मैंने बात किए थे ऑपरेंट learning जो होता है, जिसमें हम बात किए थे किसके बारे में, रैट के बारे में बात किए थे। एंड साइंटिस्ट जो थे स्किनर ने एक्सपेरिमेंट कंडक्ट किए थे, उन्होंने रेड लाइट की लीवर, एक केज के अंदर red light and green light की लीवर लगाया। जब रैट ने रेड लाइट को दबाया उसको सक, इलेक्ट्रिक शक मिला, जब ग्रीन लाइट दबाया उसको फूड मिला। तो वहाँ से उसके बाद वो trial and error करते करते उसको पता लग गया कि ऐसे होता है। अच्छा, ह्यूमन बिहेवियर, तो यहाँ पे ऑपरेंट कंडीशनिंग होगा, trial and error. हैबिचुएशंस तो क्या होता है, मतलब कि हैबिट में, आदत में डेवलप हो जाएगा, उतना रेस्पॉन्ड नहीं करेगा। क्लासिकल कंडीशनिंग तो जो क्लासिकल मेथड में होता है। Human behaviour like other mammals behaviour is determined, कैसे डिटरमाइंड होता है, strictly by the gene. Behaviour सिर्फ और सिर्फ जीन डिटरमाइन करता है क्या? नहीं, हम हमारे एक्सपीरियंस की बेसिस पे करते हैं। मान लीजिए आप कहीं पे गया है, आपको उतना रिस्पेक्ट नहीं मिल रहा है, दूसरी बार आप जब जाओगे आप भी रिस्पेक्ट नहीं दोगे, नहीं देना भी चाहिए क्योंकि आपको <laughs> रिस्पेक्ट नहीं मिल रहा है, ठीक है। अच्छा, ऐसा तो नहीं कि जीन में है हम रिस्पेक्ट देने लगेंगे देने लगेंगे, ऐसा नहीं है। स्ट्रिक्टली बाय learning, सिर्फ learning के ऊपर तो डिपेंड नहीं करता है, कुछ बिहेवियरल होता है। अब देखोगे कुछ पेरेंट्स जैसे होते हैं, ठीक है ना, ऐसे डाउन टू अर्थ रहते हैं, कुछ किसी किसी के आप देखोगे उनके पेरीफेरी एनवायरनमेंट में ऐसे डाउन टू अर्थ लोग नहीं है, फिर भी बच्चे ऐसे हो जाते हैं। कुछ learning होता है, कुछ हम सीख लेते हैं, कुछ इनबर्न होते हैं, तो मिक्सचर होता है जीन्स एंड learning दोनों हमारा बिहेवियर। ऐसा नहीं है कि, और मुझे लगता है कि मैक्सिमम जो डिपेंड करता है कि आपकी learning के ऊपर, मतलब कि जीन तो है उसके, तो मिक्सचर तो है, लेकिन हम ज़्यादातर हमारा डिपेंड करता है कौन सी टाइप की हम एनवायरनमेंट में रह रही हैं। आप हमेशा याद रखिए, you are the average of the ten people around you, ठीक है ना। आपकी बगल मतलब कि सराउंडिंग में जो दस पीपल है उनकी एवरेज हो आप लोग। मान लीजिए आपको मूवी देखने के लिए अच्छा नहीं लग रहा है, फिर भी वो लोग देख रहे हैं, आपको कभी ना कभी मन करेगा अरे वो देख रहे हैं, हम थोड़ा एक दिन तो देख लेंगे क्या है, ठीक है। तो you are the average of your ten people surrounding you. Learning to not respond to a stimulus is called, तो as learning to uh, learning to not respond to a stimulus, stimulus को हम कब रेस्पॉन्ड नहीं करेंगे, जब बार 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 सेम स्टिमुलस आएगा तो रेस्पॉन्ड नहीं करेंगे। तो बार बार सेम स्टिमुलेशन आना हैबिचुएशंस होता है, क्योंकि imprinting में हमने बात किए थे, पैदा होने के कुछ टाइम के बाद जो सीख लेते हैं, ठीक है ना। काइनेसिस तो रैंडम मूवमेंट होता है, टैक्सिस तो डायरेक्शनल होता है, तो ये हो जाएगा हैबिचुएशंस। क्लियर हुआ? अच्छा, ये goose retrieving stray egg and rolling it back to its nest is an example of, ये क्या होता है, इंट्रिंसिक बिहेवियर होता है, ठीक है ना। तो उन्होंने जब लेग से एग रोल किया, फिर उन्होंने अपनी चीज़ों को आ गया, तो हम उसको इंट्रिंसिक बिहेवियर कहेंगे। स्किनर बक्स, बक्स एक्सपेरिमेंट, वो तो रैट वाला एक्सपेरिमेंट मैंने बात की थी, operant trial and error method के होता है। A sensitive phase and critical period are associated with what type of behaviour, ठीक है ना। Sensitive phase and critical period, जो कि क्रिटिकल पीरियड की बात आ रहा है, मैंने बात की थी ना, जो गूज था वो पैदा होने की 48 आवर के अंदर अंदर जिसको देखेगा उसको अपनी पेरेंट समझ लेगा। तो क्रिटिकल पीरियड की बात आ रहा है तो imprinting होगा, ठीक है ना। एक एक पॉइंट से आप चीज़ों को पकड़ लोगे कौन सी चीज़ें की बात हो रहा है। Which of the following animal is brood parasite. Brood parasites क्या होता है, जो, जो क्रो होते हैं, ठीक है ना, क्रो अपनी नेस्ट बनाता है, नेस्ट बनाता है, कुक्को नहीं बनाते हैं। कुक्को जो कोयल होता है ना, कुक्को वो नहीं बनाते। वो क्या करेंगे, अपनी जो एग है इसके अंदर डाल देगा, किसके नेस्ट के अंदर, क्योंकि एग तो दिखने के लिए बाढ़ है, एक जैसे होता है। क्रो को पता नहीं चलेगा अरे ये किसकी एग है, ठीक है। वो क्या करेगा, वहीं पे वो उसको इंक्यूबेट करेगा, बच्चा बनेगा, मतलब कि बच्चा बनने के बाद देखा अरे क्रो है, फिर कोल है, फिर कुछ टाइम के बाद उसको निकाल देगा। तो उसको हम ब्रूड पैरासाइट्स कहते हैं। पैरासाइट्स का मतलब क्या होता है, free feeding and free lodging, खाना रहना मुफ्त है। तो उनकी घर में रह रहा है और इंक्यूबेट हो रहा है। जब बचपन में था वो भी काला है, वो भी काला है, मतलब कि कलर है, तो पता नहीं चल रहा था, फीडिंग करा रही थी वो उनके मदर, फिर उसके अच्छा, फिर हम बायोलॉजिकल रिदम के बारे में आएंगे। बायोलॉजिकल रिदम के लिए कुछ चीज़ें याद रखिए, ठीक है। बायोलॉजिकल रिदम जो होता है ये आपको कहाँ प्रेजेंट होता है, सुप्राकाइज्मेटिक न्यूक्लियस, ठीक है ना, जो कि बायोलॉजिकल रिदम को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये पूछा जाता है एग्जाम पे, S C N suprachiasmatic nucleus, ठीक है ना। अच्छा, supra it present inside the hypothalamus, ये चीज़ भी याद रखिए, पूछा जाता है कि कहाँ होता है, ठीक है ना। हाइपोथैलेमस में सुप्राकियास्मेटिक न्यूक्लियस होता है जो कि बायोलॉजिकल रिदम को कंट्रोल करता है, मतलब कि रेगुलेट करता है, ठीक है। अच्छा, तो जैसे कि अब हम देखेंगे, ठीक है। अच्छा, उनका पिनियल ग्लैंड से क्या लेना देना है, बायोलॉजिकल क्लॉक हम पिनियल ग्लैंड को कहते हैं क्योंकि मान लीजिए कोई एक स्टिमुलस है, वो आई के थ्रू आएगा, फिर उसके बाद पिनियल ग्लैंड को चला जाएगा, देन वहाँ से मेला, जैसे कि जो है ना मेलाटोनिन सिक्रेशन होता है, पिनियल ग्लैंड से मेलाटोनिन सिक्रेट होगा, एंड मिलियन मेलाटोनिन जो है ना वो डार्क लाइट की इंफॉर्मेशन देता है, ठीक है। अच्छा, तो बायोलॉजिकल रिदम की यदि हम बात करेंगे, उनका जो टाइप्स हम देखेंगे, कुछ होता है सार्केडियन, ठीक है ना, सार्केडियन, जब डियन डी टर्म आ रहा है तो डे, एक डे हम समझ लेते हैं 24 आवर में, मतलब है कि ऐसा साइकिल जो हर एक 24 आवर में, मतलब कि साइकिल मतलब कि ऐसा चीज़ है, इवेंट हर एक 24 आवर में रिपीट हो रहा है, तो हम उसको सार्केडियन कहेंगे। जैसे आप आज रात 10 बजे सो रहे हो, कल को वही 10 बजे फिर, मतलब कि वही 24 आवर में हम रिपीट कर लेते हैं, ठीक है।
रात की दस बजे या ग्यारह बजे से सुबह छः तक आप सो रहे हो, तो इसका मतलब है कि फिर कल भी ऐसे ही करना है। तो जो 24 आवर में जो होगा, रिपीट होगा जो चीज़ें, हम उसको सर्केडियन कहेंगे। और एक होता है सर्केडियन के बाद होता है सार्के ल्यूनार, सार्क्यू एनुअल। एनुअल का मतलब जैसे एनुअल एग्जाम होता है ना, सार्क्यू एनुअल, जो चीज़ें एक साल में रिपीट होगा तो हम उसको सार्क्यू एनुअल कहेंगे, ठीक है ना, सार्क्यू एनुअल रिदम्स कहेंगे। जैसे कि हाइबरनेशन, माइग्रेशंस वगैरह होते हैं, ठीक है ना, हाइबरनेशन होता है, या बर्ड्स जो होते हैं माइग्रेट करते हैं, कब करते हैं, विंटर में करते हैं। इस साल विंटर में किए थे, साइबर एरिया से वो आ गए थे, है ना, आ, तो फिर अगली साल आएंगे, एक साल में वो माइग्रेट हो रहा है तो उसको हम सर्क्यू एनुअल कहेंगे, ठीक है। सर्केडियन हो गया, एनुअल हो गया। हाँ, फिर मंथली हम देखेंगे, सर्क्यू लूनार देखेंगे। सर्क्यू लूनार, सर्क्यू लूनार का मतलब है कि 28 डे में जो रिपीट होता है, मतलब कि एक लूनार साइकिल, मतलब कि जैसे फुल मून डे है, पूर्णिमा हम जिसको बोलते हैं, फुल मून डे एक मंथ में आता है, ठीक है ना, एक मंथ में, है ना, ऐसा नहीं कि 15 डे में नहीं है, एक मंथ में आता है, ठीक है ना, ठीक है। अच्छा, तो 28 डे में जो चीज़ें रिपीट होता है, जैसे कि फीमेल की मेंस्ट्रुअल साइकिल हो गया, वो ट्वेंटी, हर 28 डे में रिपीट होता है, तो हम उसको सार्क्यू लूनार बोलेंगे। लूनार, लूनार वर्ड जो रिलेटेड टू द मून है, मून जो होता है मतलब कि तो हर महीने में आता है, ठीक है ना, सार्क्यू लूनार याद रखिए। सर्केडियन, सर्केडियन, सार्क्यू एनुअल, सार्क्यू लूनार, ठीक है। अच्छा, आ, तो हाँ, और कुछ होता है आपका इंफ्रारेडियन, अल्ट्रा रेडियन होता है। अच्छा, और एक होता है 12 आवर में भी कुछ कुछ स्टिमुलस होता है, हर एक 12 आवर में भी रिपीट हो जाता है, ठीक है। तो आ, उसको हम बोलते हैं जैसे बॉडी टेम्परेचर वगैरह हो गया, वो भी चेंज हो जाता है। तो जो चीज़ें है ना, जो भी बायोलॉजिकल रिदम आपकी अल्ट्रा रेडियन, इंफ्रा रेडियन होता है, ठीक है, अल्ट्रा रेडियन एंड इंफ्रा रेडियन याद रखिए। अल्ट्रा रेडियन, इंफ्रा रेडियन, ठीक है ना। अच्छा, 24 आवर या 24 आवर से लेस जिस इवेंट रिपीट हो रहा है, मतलब कि 12 आवर में मान लीजिए जो चीज़ें रिपीट होगा, अल्ट्रा रेडियन कैटेगरी में वो आएंगे। एंड 24 आवर से ज़्यादा जो रिपीट हो रहा है, जैसे मंथली हो गया, मतलब कि सर्किल लूनर हो गया, सर्किल एनुअल हो गया, वो इंफ्रा रेडियन के कैटेगरी में आएंगे, ठीक है ना। अच्छा, आ, तो ये हो गया चीज़ें, ठीक है। अच्छा, हाँ, सार्का टाइडल एक होता है, ये उसको याद रखिए, सार्का टाइडल। सार्का टाइडल जो होता है, टाइडल, टाइडल जैसे आ, हमारे जो समुंदर होता है ना, उसमें टाइड आता है, सर्काटाइडल आप याद रखिए, जो कि 12 आवर में रिपीट होता है जो चीज़ें, ठीक है ना। अच्छा, तो अल्ट्रा रेडियन हम जब देखेंगे, ultra radian time period less than 24 hour, 24 hour से लेस देन जब होगा तो हम उसको अल्ट्रा रेडियन कहेंगे। इंफ्रा रेडियन कहेंगे मोर देन 24 आवर, ठीक है ना। तो सर्काटाइडल जो बायोलॉजिकल रिदम होता है that will comes under the ultra radian category. क्योंकि एग्जाम में मान लीजिए हो सकता है कि आपको पूछेगा कि उनमें से which one is a ultra radian, उसमें सर्काटाइडल दे देगा और आपको सर्क्यूलुनार, सर्क्यू एनुअल, सर्क्यू सर्किडियन ऐसे तीन ऑप्शंस दे देगा। तो आप याद रखिए ऐसा बायोलॉजिकल जो है, ठीक है, मैं आपको ऐसे बायोलॉजिकल रिदम, रिदम का मतलब है कि अब पैटर्न जो रिपीट हो रहा है हम उसको रिदम कहेंगे। बायोलॉजिकल रिदम हमने देखेंगे, हम मैं मतलब कि स्मॉल से है ना इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखूंगी। एक होता है circatidal, repeat after, repeat after 12 hour, ठीक है ना। 12 आवर के बाद जो चीज़ रिपीट हो रहा है सर्काटाइडल हम बोलेंगे। टाइड आप याद रखिए क्योंकि ऐसे होता है ना नाइट टाइम और डे टाइम पे अलग अलग जो टाइड आता है समुंदर में, तो आप ऐसे 12 आवर में आप याद रख सकते हो, उसको हम सर्काटाइडल बोलते हैं, ठीक है। कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना उनके मूवमेंट ऐसे ही होता है, क्रैब वगैरह जो है तो है ना सर्केटाइडल। फिर हम सर्केडियन याद रखेंगे, circadian repeats after 24 hour, जैसे कि यहाँ पे क्रैब के मूवमेंट याद रखिए, जो क्रैब होते हैं मूवमेंट ऐसे करते हैं। यहाँ पे स्लीप वेक साइकिल हम कर सकते हैं। सर्केडियन हो गया, सर्क्यूलुनर हम करेंगे, सर्क्यूलुनर, लूनर मतलब है कि कितना दिन रिपीट होगा, 28 डे, ठीक है, 28 डे। यहाँ पे 1 डे लिख सकते हो, ठीक है, ये तो हाफ डे हो गया, 1 डे। तो 28 डे में जैसे मेंस्ट्रुअल, फीमेल की मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम देखेंगे सार्क्यू एनुअल, जो एक साल में रिपीट होगा, रिपीट 1 ईयर। 1 ईयर की बात करेंगे तो इसका मतलब है कि जैसे माइग्रेशन हो गया, हाइबरनेशन हो गया, ये सारे। तो इसमें ये जो है ये आपके आएगा किस, कौन सी कैटेगरी के अंदर, ये आएगा आपका, हाँ क्या सर्केटाइडल जो रिदम होता है ये आएगा अल्ट्रा, ठीक है ना, ये अल्ट्रा रेडियन के अंदर आएगा, ठीक है, अल्ट्रा रेडियन, अल्ट्रा रेडियन, ठीक है। अच्छा, ये तीनों जो है वो आएंगे आपका आ, क्या है <clears throat> इंफ्रा रेडियन के अंदर आएंगे, इंफ्रा रेडियन। क्लियर हुआ? तो ये है कुछ animal behavior के क्वेश्चन। ये जो है ना रिदम अच्छे से देख के चले जाइए, इतना ही रिदम से क्वेश्चन आ सकता है और कुछ नहीं। हाँ, और कहाँ प्रेजेंट है, सुप्रा काइज्मेटिक न्यूक्लियस जो कि हाइपोथैलेमस में प्रेजेंट है, एंड पिनियल ग्लैंड से ऐसे जो इंफॉर्मेशन आता है, मेलाटोनिन सीक्रेट होता है, उसके बारे में भी थोड़ा जान लीजिए। सो आज के लिए इतना ही है। तो आप कुछ क्वेश्चन देख लीजिए, खुद कर लेना, ठीक है ना। इस क्वेश्चन यहाँ पे, हाँ यहाँ पे जो क्वेश्चन है उसको थोड़ा स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। देखिए तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये ऑप्शन जो है गलत है, ठीक है। ऐसा मत सोचिए कि जो दे रखा है वही ऑप्शन मतलब कि आंसर है जो डार्क में है, ऐसा नहीं है। Dog salivation are the sound can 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 opener ना, dog salivation are the sound of a can opener. तो ये क्या है, ऑपरेंट कंडीशनिंग है क्या? नहीं, ये क्या है, क्लासिकल कंडीशनिंग, ठीक है ना। क्लासिकल कंडीशनिंग ये ऑपरेंट नहीं है, आप ऐसा मत सोचिए कि ये आंसर है, ठीक है। Human ignoring night sound while sleeping, जो नाइट साउंड है उसको हम इग्नोर कर रहे हैं, वो हैबिचुएशन हो चुका है। ऐसा नहीं कि कोई मतलब कि बम ब्रस्ट करेगा आप, आप मतलब कि ऐसा नहीं करोगे, ऐसा नहीं है। वो जो सडनली होगा, मतलब कि जो फ्रिक्वेंटली जो साउंड आ रहा है, मान लीजिए कोई डॉग बार्क कर रहा है तो उस चीज़ों को हम इग्नोर कर लेते हैं। जो रिपीट होता है, आपको पता है आपकी कॉलोनी के जो कुत्ते होते हैं वो तो ऐसे भूकते रहते हैं, तो इसलिए आप आराम से सुन लोगे। मान लीजिए हर दिन चीज़ें था, एक दिन ऐसा हुआ अचानक कुछ साउंड आ गया, आप रिस्पॉन्ड नहीं करोगे, रिस्पॉन्ड करोगे। जो चीज़ें फ्रिक्वेंटली होता है वो चीज़ को हम रिस्पॉन्ड नहीं करते हैं, उसको हम हैबिचुएशंस के अंदर रखेंगे and this is the learning, ठीक है। अच्छा, बायोलॉजिकल क्लॉक कहाँ है? Suprachiasmatic nucleus of the hypothalamus, ये चीज़ अच्छे से ध्यान दीजिए, ये हाइपोथैलेमस के ऊपर होता है, ठीक है। अच्छा, तो आज के लिए इतना ही है, फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट में पुट ऑन कीजिए। So thank you.